केंद्र सरकार के कार्मिक एवं प्रशिक्षण मंत्रालय ने पानी की कमी से जूझ रहे देश के 255 जिलों में वर्षा जल के संचयन और संरक्षण हेतु 1 जुलाई 2019 से जल शक्ति अभियान को शुरू करने की घोषणा की है। इसके अंतर्गत देश के 256 जिलों के अधिक प्रभावित पंद्रह खंडों पर जोर दिया जाएगा और ये अभियान दो चरणों में चलेगा। 1 जुलाई 2019 से 15 सितंबर 2019 तक जहां पहला चरण चलेगा, वहीं 1 अक्टूबर 2019 से 30 नवंबर 2019 तक एक अतिरिक्त चरण भी चलाया जाएगा। जल शक्ति अभियान का फोकस पानी के दबाव वाले जिलों और ब्लॉकों पर होगा। इसी जल शक्ति अभियान के एक भाग के रूप में केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की एविएशन सिक्योरिटी ग्रुप यूनिट ने भुवनेश्वर के लाइन परिसर के अंदर स्थित SO हॉस्टल के समीप निर्मित दो वाटर रिचार्ज पिट्स का उद्घाटन कराया। इस मौके पर भुवनेश्वर एयरपोर्ट के निदेशक और चीफ एयरपोर्ट सिक्योरिटी ऑफिसर भुवनेश्वर उपस्थित थे।
उड़ीसा एयरपोर्ट अथॉरिटी ने रेन वाटर हार्वेस्टिंग जल संरक्षण की दिशा में जो ये प्रयास किया है, ये बहुत ही सराहनीय प्रयास है और इसका संदेश बहुत दूर तक जा रहा है। हालांकि एयरपोर्ट दुनिया भर के जो एयरपोर्ट्स हैं और हिंदुस्तान के हैं, उनमें ये इस तरीके का एक बहुत नया प्रयोग है, जहां पर एयरपोर्ट अथॉरिटी ने उड़ीसा की अपने सराउंडिंग्स, अपने चारों ओर के गांवों का अध्ययन करने के बाद इस विषय पर सहमति बनाई है कि वहाँ पर जल संरक्षण की जो प्रक्रिया है, उस प्रोजेक्ट को, रेन हार्वेस्टिंग के जो प्रोजेक्ट को है, वो तेज़ी से आगे बढ़ाया जाए और ये भविष्य के लिए एक उनको जल का खजाना देने की एक योजना है। इसके लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी भुवनेश्वर के अधिकारी, एयरपोर्ट अथॉरिटी के डायरेक्टर, वहाँ के सारे कर्मचारी, ऑफिसर्स, सब लोग बधाई के पात्र हैं, क्योंकि उन्होंने देश हित में एक बहुत बड़ा काम किया है। हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जल शक्ति के ऊपर बहुत बड़ा अभियान देश भर में चलाया है। जल की समस्या एक अहम समस्या है, इसलिए उन्होंने इसको जल की समस्या के समाधान के लिए, जल के लिए जनांदोलन शुरू किया है कि हर घर में, हर गांव में जल के संरक्षण के लिए एक आंतरिक मनोवृत्ति पैदा हो और सब लोग सामूहिक रूप से उस काम के लिए चलें। ये हमको एक देश में अगली पीढ़ी जब हमारे सामने होगी तो उसके लिए एक वरदान साबित होगा।